Hi guys, welcome back to EduNikh YouTube channel. In this video आप सबके कुछ क्वेश्चंस जो कि पिछले कुछ दिनों में आप सभी ने पूछे, तो कुछ ऐसे क्वेश्चंस थे जिन पर डिस्कस करना काफ़ी इंपॉर्टेंट था एंड आप सभी मेरा ओपिनियन JEE 2021 पर मांग रहे थे एंड कुछ क्वेश्चंस ऐसे थे कि JEE mains syllabus से रिलेटेड थे, कुछ JEE mains exam से रिलेटेड थे। तो आज वही क्वेश्चंस को पूरे डिटेल्ड में सभी फैक्टर्स के साथ देखेंगे। और गाइज़ ये video एक्सपेक्टेड है तो मुझे मालूम है आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को ये video पसंद नहीं आएगी, तो प्लीज़ इस video को डिसलाइक मत करना क्योंकि video बनाने में मेहनत लगती है। सो प्लीज़ डिसलाइक मत करना। अगर आपको video पसंद नहीं आ रही, अगर आपको लग रहा है कि मैं कुछ फेक न्यूज़ दूंगा, तो आप अभी इस video को एंड कर सकते हैं। और गाइज़ एक पॉइंट और, मैं फेक न्यूज़ क्यों ही, अगर मैं फेक न्यूज़ दूंगा तो फिर आप सभी के तरफ मेरा अटेंशन कैसे बनेगा, मेरा जो ट्रस्ट है वो क्यों ही बनेगा। तो मैं हर video में कोशिश करता हूं कि बिल्कुल 100% जो करेक्ट न्यूज़ है वो ही पहुंचाऊं। कोई भी video में कुछ भी फेक न्यूज़ नहीं होती, बट आपको अगर लग रहा है कि मैं फेक न्यूज़ दूंगा तो प्लीज़ इस video को एंड कर दो और डिसलाइक मत करना क्योंकि मेहनत लगती है video में। चलो हम video की तरफ जा-, जाते हैं, क्वेश्चंस को और डिस्कस करेंगे कि JEE mains 2021 जो कि जनवरी में है वो क्या POSTPONEMENT होगा, अभी तक उसका Application form नहीं आया, तो क्या हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि कुछ POSTPONEMENT news आएगी। And JEE mains syllabus reduction, क्योंकि सीबीएसई ने JEE mains syllabus reduction किया है, बट उसके बावजूद क्या हमारा JEE mains का syllabus रिड्यूस होगा। पिछली video में मैंने डिस्कस किया था Syllabus Reduction से, तो हम Syllabus Reduction में बहुत कम बात करेंगे, हम पॉइंट आउट करेंगे JEE mains 2021 जनवरी सेशन के एग्जाम को। So let's get started. So JEE mains 2021 अभी तक नवंबर तक कोई भी Application form नहीं आया JEE mains का। अगर हम पिछले सालों का ट्रेंड देखें, पिछले कुछ सालों का ट्रेंड देखें, तो सितंबर 14 तक हमारा सभी प्रोसेसेस पेमेंट का और Application form की लास्ट डेट हुआ करती थी। मतलब 14 सितंबर तक हमारा JEE mains का Application form कंप्लीट हो चुका होता था। बट क्योंकि पिछले सालों से इस साल का कुछ अलग है, कोरोना वायरस की वजह से हमारे एजुकेशन सिस्टम में, हमारे एग्जाम्स में काफ़ी सारे चेंजेस हुए। एग्जाम में JEE mains के अप्रैल एग्जाम में, 2020 के अप्रैल एग्जाम में 5 मंथ्स का गैप आया, जो कि हम बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे। बट उसके बाद हाई कंडीशन में जब कोरोना वायरस पीक पर था, तब उसके बाद भी हमारी गवर्नमेंट ने JEE mains का एग्जाम को कंडक्ट कराया। सो, क्या-क्या फैक्टर्स हम कंसीडर कर सकते हैं JEE mains 2021 postponement के, क्या-क्या ऐसे फैक्टर्स हो सकते हैं जिससे हम एक आइडिया लगा सकते हैं कि JEE mains 2021 postponement हो जाएगा। सो फर्स्ट पॉइंट है हमारा Application form. Application form अभी तक नहीं आया है, नवंबर हो चुका है एंड नवंबर एंड दिसंबर 2 मंथ है हमारे पास JEE mains exam के लिए। सो, अभी तक Application form नहीं आया है, तो हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं। परसेंटेज वाइज देखें तो 70-30 का परसेंटेज है, 70% अगर मान लीजिए अगले 15 दिनों में Application form रिलीज नहीं हुआ तो हम ये कंफर्म हो जाएगा हमें कि JEE mains 2021 postponement होगा।
बट अभी क्योंकि पंद्रह दिन को हमको वेट करना है तो अभी हमको वेट करना पड़ेगा। अभी हम कोई भी एक अप्रॉक्सीमेट डेटा ही लगा पाएंगे, एक एक्सपेक्टेड डेटा ही लगा पाएंगे, कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं दे पाएंगे। सो, हम एक एक्सपेक्टेशन कर सकते हैं, एक्सपेक्टेड है कि अगर आने वाले पंद्रह दिनों में JEE mains का Application form रिलीज नहीं हुआ तो एक कंफर्म हो जाएगा। आप कंफर्म समझना कि JEE mains postponement हो जाएगा। And second factor, second factor guys बहुत बड़ा फैक्टर है, क्योंकि अभी कंप्लीट अनलॉकडाउन हो चुका है गवर्नमेंट के तरफ से, बट अभी भी स्कूल्स, कॉलेजेस, कोई भी कोचिंग इंस्टीट्यूट, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी कंपनीज ओपन नहीं हुई। तो जब तक ये सब चीज़ें ओपन नहीं होंगी तब तक हम हमारे एग्जाम की डेट डिसाइड नहीं कर पाएंगे। सो, अभी गवर्नमेंट की कुछ गाइडलाइंस आई थी कॉलेज को ओपन करने के लिए। दिवाली बाद हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हमारे colleges, coaching institutes, schools open हो जाएं, बट हम अभी सिर्फ और सिर्फ एक एक्सपेक्टेशन लगा सकते हैं कि अगर Application form और स्कूल्स ओपन हुए तो ही हमारा जनवरी में जो ऑफिशियल डेट्स होती हैं, जो हम first of first week of January होता है, उसमें हम एग्जाम को एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बट अगर 20 नवंबर तक ये कोई भी प्रोसेस जो है schools open, schools colleges reopen और Application form रिलीज, अगर ये दोनों ही नहीं हुए तो हम पूरी कंफर्मेशन के साथ बोल सकते हैं कि हमारा JEE mains 2021 postponement होगा। Now guys syllabus reduction, syllabus reduction में मैंने पिछली बार वीडियो में बात किया था कि अभी तक कोई भी ऐसा ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुआ, बट काफ़ी सारे एजुकेशनिस्ट, काफ़ी सारे ऑर्गेनाइजेशंस, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स भी गवर्नमेंट को अप्रोच कर रहे हैं कि उनका जो JEE mains का syllabus है वो रिड्यूस हो जाए। अब हम बात करें कि JEE mains 2021 के लिए क्या Syllabus Reduction सही है, और अगर मान लीजिए Syllabus Reduction होगा तो किस तरीके से syllabus होगा और कब हमको उसकी अनाउंसमेंट मिल जाएगी। सो गाइज मेरे ओपिनियन से JEE mains का Syllabus Reduction होना चाहिए, क्योंकि अभी तक आप सबकी जो भी एजुकेशन है, जो भी आप पढ़ाई कर रहे थे, अभी आपकी सारी ऑफलाइन कोचिंग इंस्टीट्यूट बंद है, ऑनलाइन एजुकेशन में हम इतनी अच्छी तरह नहीं पढ़ पाते। तो गवर्नमेंट को भी ये पॉइंट दिख रहा है कि अगर ऑफलाइन इंस्टीट्यूट्स बंद हैं तो syllabus में रिडक्शन कुछ होना चाहिए। और गाइस एक प्लस पॉइंट और है हमारे पास कि सीबीएसई ने भी इस साल हमारे syllabus को रिड्यूस कर दिया थर्टी परसेंट। तो हम एक एक्सपेक्ट कर सकते हैं अगर गवर्नमेंट ने सेम पॉइंट, अगर गवर्नमेंट ने नवंबर तक कोई भी डिसीजन नहीं दिया तो POSTPONEMENT होगा, कंफर्म है, और syllabus भी रिडक्शन होगा, ये भी कंफर्म है। क्योंकि दो महीने में JEE mains को भी मालूम है, एनटीए को भी मालूम है कि दो महीने में अगर हम syllabus को रिड्यूस करेंगे तो स्टूडेंट्स में इतनी कैपेबिलिटी नहीं है कि वो उसके लिए प्रिपेयर हों, फर्दर एग्जाम के लिए प्रिपेयर हों। बट अगर syllabus को रिडक्शन होगा तो आपका JEE mains फर्दर postponed होगा। एंड गाइज यही थे हमारे क्वेश्चन। आई होप आप सभी के क्वेश्चंस को हमने अच्छी तरह क्लियर किया हो। एंड वीडियो नहीं पसंद आई तो प्लीज़ डिसलाइक मत करना।
ऐसे ही छोड़ देना, बट मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगा कि आपको ये वीडियो पसंद आए। एंड, uh, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, काफ़ी सारी वीडियोस आने वाली इंपॉर्टेंट। एंड मैं सोच रहा हूँ गाइज एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट मान लीजिए या फिर एक सजेशन मान लीजिए, आप सबको जो भी ये वीडियो देख रहे हैं वो प्लीज़ कमेंट कीजिए। अगर आपको कोई भी नोट्स चाहिए, कोई भी किसी भी टॉपिक के शॉर्ट नोट्स, एक detailed notes, so please comment box में कमेंट कर दीजिए, जिससे हम उस प्रोसेस को कंप्लीट करें एंड आपके लिए जल्द से जल्द उस रिक्वेस्ट को आपकी प्रोसेस करें। Thank you for watching guys, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। All the best.